नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज का दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये सबसे जुड़ा हुआ वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा कि हमारा क्या राइट्स है, हमारा क्या महत्व है, हमारा संविधान का क्या महत्व है। क्योंकि इस वीडियो में बहुत कुछ खास होने वाला है, बहुत कुछ जानकारी आपको मिलेगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आप पूरा देखोगे और पूरा देखोगे और पूरा समझोगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा SHARE भी करोगे। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करता हूँ ये वीडियो। सबसे पहले मैं बता दूँ आपको, आज है 25 नवंबर और कल होगा 26 नवंबर। आज मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ये क्योंकि इस वीडियो के बारे में मैं जानकारी दे दूँ आपको पहले ही कि 26 नवंबर को भारत का संविधान को लिखा गया था। भारत का संविधान उन्नीस सौ उनचास में लिखा गया था और इसको लागू होने में तीन महीने लगे थे। 26 जनवरी 1950 में ये लागू हुआ था। तो कल का जो दिन है वो संविधान दिवस के रूप में मनाया जा रहा है पूरे भारत में। इसमें बहुत सारे कुछ खास होने वाली हैं। हमारे संसद में हमारे प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, हमारे संसद के स्पीकर्स, ये सब सारे मौजूद होंगे और उनके मौजूदगी में कुछ कार्यक्रम किए जाएंगे जिसका सीधा प्रसारण आप लोकसभा टीवी से देख सकते हो। तो इसमें बहुत कुछ खास होने वाला है। खास ये बात है कि पूरे देश में ये जो दिन है संसद में जो मनाया जाएगा और बाहर पूरे राज्य में मनाया जाएगा ये संविधान दिवस, मतलब पूरे राज्य में मनाया जाएगा। सबसे पहले बड़ी बात ये है कि इसके बारे में लोग आपको जानकारी देंगे। कहना इसलिए ज़रूरी है, ये वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि संविधान एक ऐसी पुस्तक, ना कि एक पुस्तक है, एक ऐसी जिसे कहते हैं राइट्स, एक ऐसी मतलब आदमी का विचारधारा जिसे कह सकते हैं आप है कि जिससे सभी लोगों इससे जुड़ते हैं, चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो नीच हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो चाहे वो मतलब क्या कह सकते हैं उसको, कोई भी जाति का हो, कोई भी समुदाय का हो, सबका राज, सबका मतलब इक्वल राइट है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, सभी को एक नज़र से संविधान में बताया गया है कि सभी आप लोग एक हैं, सभी का इक्वल राइट है। अगर कोई माइनॉरिटी से है तो उसका भी लिए भी एक अलग सा बनाया गया है कि उसको एक अलग सा रिजर्वेशन दिया जाए। तो इस संविधान में बहुत कुछ सिखाया है लोगों को, बहुत कुछ जानने की भी ज़रूरत है क्योंकि ये संविधान बहुत ही बड़ा है और सभी लोग इसके बारे में सभी लोग नहीं जानते। इतना ही जानते हैं कि सभी का ये अधिकार है जानना, कुछ भी जानना, किसी से भी जानना, किसी से भी पूछना, ये सब कुछ हमारे संविधान ने हमें सिखाया है। हम जो इस तरह से फ्रीली आपके सामने बात कर रहे हैं, अपना राय रख रहे हैं, किसी के बारे में टिप्पणी कर रहे हैं, किसी मतलब किसी के बारे में बता रहे हैं आपको, तो ये बस संविधान की वजह से है क्योंकि संविधान हमें राइट देता है कि आप अपने विचार को खुली रूप से आप सभी के सामने रख सको। तो बहुत सारे कुछ बहुत भी ज़रूरी है ये संविधान हमारे देश में, और ये संविधान हमारे मतलब सबसे पुराने, दुनिया में सबसे पुराने में से पुरानों में से एक है, क्योंकि जब ये लागू हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, जब मतलब बना था, जब उन्नीस सौ उनचास में लगाया था, तो बहुत सारे इसमें नियम थे, बहुत सारे रूल थे। उसके बाद ये तीन महीने जो लगे इसको लागू होने में, इसके बीच में बहुत सारे चेंजेस भी हुए, कुछ मतलब परिवर्तन हुआ गया, कुछ इम्प्लीमेंट हुआ गया, कुछ ऐड किया गया, कुछ निकाला गया, मतलब बहुत सारे कुछ करके इसको 26 जनवरी 1950 में इसको फुल पूरी तरह से पूरे देश में लागू कर दिया गया। और इस लागू करने के बाद सभी का एक अधिकार हो गया, सभी का एक हक हो गया कि हमारा भारत देश में प्रत्येक नागरिक का एक अलग-अलग अधिकार होता है संविधान के प्रति। तो हमारा ये कर्तव्य होता है कि कल 26 नवंबर है और हमें मतलब ये कहना चाहिए कि जिस तरह से हम लोग 26 जनवरी मनाते हैं, जिस तरह से हम लोग 15 अगस्त मनाते हैं, उसी तरह से जिस तरह से हम लोग 2 अक्टूबर मनाते हैं, गांधी जी का जयंती मनाते हैं, उसी तरह से हम लोग ये 26 नवंबर भी मनाएं। पूरे देश में संविधान दिवस पूरी अच्छी से मनाएं ताकि सभी को पता चले कि हमारा कितना इंपॉर्टेंस है 26 नवंबर। तो दोस्तों इसलिए मैंने ये छोटा सा वीडियो बनाया था ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से जानकारी मिल सके कि हमारा संविधान क्या है और क्यों हमें ये मनाना चाहिए। इसलिए आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो आप एक लाइक कर देना, SHARE कर देना दोस्तों के बीच, और आपका कोई भी राय हो, कोई भी विचार हो, कोई भी सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका तुरंत रिप्लाई दूंगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।